Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Guys, आज के वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी संख्या का लौसा निकालना। अगर इस ट्रिक को आप सीखते हैं तो बिना पेन उठाए ही आप बस क्वेश्चन को देखेंगे और उसका लौसा आपको पता हो जाएगा। तो इसका लौसा निकालने के लिए सबसे पहले आपको इस ट्रिक को सीखना होगा। तो हमने यहाँ पे तीन क्वेश्चन लिए हैं, इसी के माध्यम से हम जो है लौसा निकालना सिखाएंगे। तो ये ट्रिक काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन फर्स्ट को। यहाँ पे दिया है कि दो, चार, आठ, बारह का लौसा ज्ञात करिए। तो ट्रिक से हम कैसे लौसा ज्ञात करेंगे, तो जो सबसे बड़ी संख्या रहेगी उसमें हम क्या करेंगे कि सभी से बारी बारी हम देखेंगे कि क्या पूरा पूरा भाग चला जा रहा है कि नहीं। जैसे कि यहाँ पे बारह है तो दो से जो है बारह पूरा पूरा कट रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे बारह दो से पूरा पूरा कट जा रहा है। फिर चेक करेंगे कि क्या चार से बारह पूरा पूरा कट रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे बारह जो है चार से पूरा पूरा कट जाएगा। अब चेक करेंगे कि क्या आठ से बारह पूरा पूरा कटेगा कि नहीं, तो यहाँ पे आठ से बारह नहीं कटेगा। तो जब ये नहीं कटेगा तो बारह का हम क्या करेंगे, दो बार टेबल पढ़ेंगे, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, चौबीस। अब फिर पुनः चेक करेंगे कि क्या दो से ये चौबीस पूरा पूरा कटेगा कि नहीं, तो दो से पूरा पूरा चौबीस कट जाएगा। चार से कटेगा कि नहीं, तो चार से भी पूरा पूरा कट जाएगा। आठ से कटेगा कि नहीं, तो आठ से भी अब चौबीस जो है पूरा पूरा कट जाएगा। यानी कि इसके बाद जो भी संख्याएं हैं सबसे जो है ये चौबीस पूरा पूरा कट जा रहा है। अगर नहीं कटेगा तो फिर हम टेबल पढ़ेंगे आगे, तो ये कट जा रहा है, तो इसलिए जो है लौसा जो है हमारा चौबीस हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अर्थात दो, चार, आठ और बारह का लौसा जो है चौबीस हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। दस, बीस, तीस और साठ का हमको लौसा निकालना है, तो सबसे बड़ी संख्या हमारा है इसमें साठ। अब चेक करेंगे कि क्या दस से साठ पूरा पूरा कट जा रहा है, तो बिल्कुल साठ कट जाएगा दस से। बीस से कटा करके देखते हैं, बीस से भी साठ कट जाएगा। तीस से कटाते हैं तो तीस से भी साठ कट जाएगा। यानी कि जो भी संख्या है इसको छोड़ करके सभी से ये संख्या पूरा पूरा कट जा रहा है, तो यही जो है इसका लौसा हो जाएगा, यही हमारा लौसा हो जाएगा। अतः दस, बीस, तीस और साठ का लौसा जो है साठ होगा।
एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। तीसरा हमारा ये क्वेश्चन है कि 10, 20, 30 और 40 का लौसा ज्ञात करिए। तो सबसे बड़ी संख्या हमारा यहाँ पे 40 है। अब 40 को 10 से कटाते हैं तो पूरा पूरा कट जाएगा, 20 से कटाते हैं 20 से भी पूरा पूरा कट जाएगा, लेकिन अगर 30 से कटाएंगे तो ये पूरा पूरा नहीं कटेगा। तो 40 का अब दो बार टेबल पढ़ेंगे तो 40 दुना के हो जाएगा 80 हमारा। तो क्या अब 80 कट जाएगा? तो 10 से कटाएंगे तो 80 पूरा पूरा कट जाएगा, 20 से भी 80 पूरा पूरा कट जाएगा, लेकिन 30 से अभी भी 80 पूरा पूरा नहीं कटेगा। तो फिर क्या करेंगे, अब 40 का टेबल अब तीन बार पढ़ेंगे। दो बार हमने पढ़ा तो 80 आया, अब तीन बार पढ़ेंगे तो चार तिया बारह, एक सौ बीस आ गया। अब फिर पुनः चेक करेंगे कि क्या 120 इन तीनों संख्याओं से कट जा रहा है कि नहीं। तो 10 से भी कट जाएगा, 20 से भी कट जाएगा और यहाँ पे 30 से भी कट जाएगा। तो तीनों संख्याओं से 120 कट जाएगा, अर्थात यही हमारा लौसा हो जाएगा। अर्थात 10, 20, 30 और 40 का लौसा जो है 120 होगा। तो गाइस ये ट्रिक आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। हम ऐसे ही आपको ट्रिक लाते रहेंगे। तो मिलते हैं एक और ट्रिक के साथ, एक और वीडियो के साथ। Thanks for watching this video.